हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा bukram se Gale kaatne के बिल्कुल आसान से तरीके, जिसमें मैं आपको चार तरह के गले काटने बताऊंगा। दोस्तों वैसे तो बुकरम से गला काटना बहुत ही आसान है, ऑलरेडी मैंने दो तीन वीडियो बना रखी हैं, लेकिन दोस्तों ये जो मैंने गले काटे हैं ये काफ़ी अलग स्टाइल के गले हैं। बाकी आप अपने खुद की माइंड की क्रिएटिविटी करके गले में कोई भी शेप दे सकते हो। तो दोस्तों बुकरम से गला कैसे काटा जाता है आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेगा। और रही बात इनको बनाने की, दोस्तों बुकरम से गला कैसे बनाया जाता है इस सब्जेक्ट पर भी ऑलरेडी मैंने काफ़ी सारी वीडियो बना रखी हैं। आप हमारे चैनल पर सर्च करोगे तो आपको वीडियो मिल जाएगी, वरना दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप वहां से भी देख सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आपने हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे नए चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हमारे नए चैनल का जो लिंक है दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो दोस्तों आज मैं आपको जो चार अलग अलग तरह के गले बनाने, कटिंग जो करनी, कैसे कटिंग करनी है वो बता रहा हूँ। दोस्तों उसके लिए आप चाहो तो पहले रफली किसी पेपर पे आप अपने माइंड में क्रिएटिव करके बना सकते हो। जैसे कि आपको दिखाता हूँ दोस्तों, ये देखिए, ये मैंने एक रफ पेपर पे कुछ अपनी तरफ से थोड़े हल्के फुल्के ड्रॉ करें, हालांकि आपको अच्छी तरह समझ नहीं आ रहे होंगे, लेकिन दोस्तों आप अपने माइंड में क्रिएट करके अपनी तरफ से भी गले काट सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले मैं ये आपको ये वाला गला काट के बताता हूँ कैसे ये गला कटेगा। दोस्तों उसके लिए करना क्या दोस्तों, आपको बुकरम लेनी है और बुकरम की जो चौड़ाई है लगभग ये देखिए कितने इंच है, ये लगभग आठ इंच चौड़ी बुकरम है। इसको आपको करना है इस तरह से डबल। जब भी आपने कोई किसी गले को काटना है तो बुकरम को इस तरह से डबल कर लेना है। अब दोस्तों ये बुकरम डबल है और इसका मतलब ये जो है ये इसका सेंटर पॉइंट है। आप सेंटर पॉइंट पे एक निशान लगा सकते हो इस तरीके से। आपके पास स्केल हो, स्केल की मदद से बिल्कुल सेंटर में एक निशान लगा लें। अब दोस्तों होता क्या है, जनरली जो गले की जो लंबाई होती है, जनरल साइज़ की मैं बात कर रहा हूँ, वो होता है साढ़े छः इंच। तो उसके लिए क्या करना है दोस्तों, आपको एक निशान बिल्कुल सीधा नीचे लगाना है इस तरीके से। अब इस जगह से आपको गले का नाप लेना है। जनरल साइज़ होता है साढ़े छः, बाकी गले का कोई फिक्स साइज़ नहीं होता कि कोई गला छोटा पहनता है कोई बड़ा पहनता है। तो मैं जनरली गले के हिसाब से इसकी कटिंग करूंगा। साढ़े छः गला होता है और आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाता है। टोटल गले की लंबाई लेनी है हमको सात इंच। ये सात इंच पे मैंने निशान लगा दिया है, इसको कर लिया सीधा। और जो सामान्य तौर पे गले की चौड़ाई होती है वो होती है छः इंच। तो छः का आधा होता है तीन, तीन इंच इधर निशान लगाना है आपको एक, और तीन इंच निशान आपको इधर लगाना है। और इसी तरीके से तीन इंच इधर और तीन इंच आपको इधर निशान लगाना है। और एक तरह से दोस्तों आपको एक सांचा तैयार कर लेना है। ये देखिए, ये मैंने एक सांचा तैयार कर लिया है टोटल। ये जो सांचा है दोस्तों, इसकी लंबाई तो रखी है मैंने सात इंच और चौड़ाई रखी है छः इंच। अब दोस्तों इस जगह देनी है मैंने गले की शेप। तो शेप करने के लिए क्या करना है दोस्तों, ये देखिए आपको एक पॉइंट से दो दो इंच पर निशान लगाना है। दो इंच इधर, दो इंच इधर और दो इंच इधर। अब ये जो मैंने निशान लगाए हैं दोस्तों, इन निशानों को आपस में आपको इस तरह से मिलाना है। देखिए ये देखिए दोस्तों, ये एक तरफ तो मैंने ये निशान लगा लिया है और जो दूसरी वाली जो शेप है ये वाली, इधर से आपको करनी है गोलाई हल्की हल्की सी इस तरीके से। तो दोस्तों इस तरीके से ये आपको मैं दिखाता हूँ, ये गले की मैंने शेप तैयार कर ली है, यानी कि गला सिंपल सा मैंने जो है इसमें डिज़ाइन कर दिया है। अब दोस्तों करेंगे हम इसकी कटिंग। कटिंग करना बिल्कुल आसान है। ये देखिए सबसे पहले इसको अलग करें। अब ये जो गले की शेप है इसकी कटिंग ऐसे होगी। देखिए अब ये जो पॉइंट है दोस्तों, जो मैंने निशान लगाए, इन निशानों पे आपको करनी है गोलाई। दोस्तों इस तरीके से आप देख सकते हो, अब ये जो है गला कट चुका है। अब बाकी इसका जो एक्स्ट्रा मार्जिन है थोड़ी सी कटिंग कर लें बिल्कुल बराबर शेप में, ये देखें। तो फ्रेंड्स इस तरीके से एक गला मैंने काट लिया है। अब ये जो कट है इसके या जो कर्व है दोस्तों, ये आप किसी भी तरफ रख सकते हो गले के, चाहे लेफ्ट में रख रख सकते हो चाहे राइट में रख सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से आपका एक सुंदर सा गला कट जाता है। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा दूसरा गला। तो दोस्तों अब मैं जो दूसरा गला काटने जा रहा हूँ उसके लिए क्या करना है, ये देखिए बुकरम को कर लेना इस तरीके से डबल। अब दोस्तों उसी तरीके से आपको एक सांचा तैयार करना है। ये देखिए नीचे एक निशान लगाना है। गले की लंबाई लिए मैंने टोटल सात इंच, यानी कि आधा इंच ऊपर चला जाएगा सिलाई में और साढ़े छः इंच का गला हमारा तैयार बन जाएगा। गले की जो चौड़ाई लेनी है दोस्तों वो लेनी है मैंने तीन इंच, यानी कि टोटल हो जाएगा छः इंच। ये देखिए तीन इधर से और तीन इधर से। अब इसको आप सीधा मिला लें इस तरीके से।
दोस्तों एक तरह से ये सांचा तैयार है। अब इस सांचे में देनी है आपको कोई अच्छी सी शेप। तो दोस्तों इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, एक छोटा सा देखिए मैं यहाँ पर डिज़ाइन करके दिखाता हूँ आपको। एक छोटा सा आपको पॉइंट बनाना है इस तरीके से, ये सीधा निशान लगाना है और इसी तरीके से एक पॉइंट आपको इधर लेना है ऊपर की तरफ। अब दोस्तों इस जगह से आपको देनी है गोलाई, ये देखिए यहाँ से आप गोलाई की शुरुआत कर दें और इस गोलाई को लाके इसमें मिलाना है, बस ये काम करना है। और देखिए जब इसकी मैं कटिंग करूँगा तो कटिंग करने के बाद इस गले की शेप कैसी आएगी। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस तरीके से एक मैंने दूसरा गला काट लिया है। बाकी इस कट की बात रही, इस कट को आप चाहो तो बड़ा भी कर सकते हो, जैसे आपको लगे कि छोटा कट है दोस्तों ये आप अपनी सुविधा के अनुसार छोटा बड़ा कर सकते हो। जैसे इसको मैं थोड़ा सा आपको बड़ा भी करके दिखा देता हूँ, ये देखिए इस पॉइंट से आपको कटिंग करनी है, उसको थोड़ा सा आगे तक ले जाना है यहाँ तक, और इसी तरह से इस पॉइंट से थोड़ा सा आगे ले जाएँ। तो दोस्तों इस तरह से कट है तो थोड़ा सा बड़ा हो गया है। अब जब आप इसको गले को बनाते हो तो बनाने के बाद दोस्तों यहाँ पे छोटा सा कोई लटकन या को, कोई भी आपकी चॉइस का बीट्स वगैरह लगा सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से बहुत सुंदर एक दूसरा गला आपका कट जाएगा। अब दोस्तों मैं दो गले काटने के बाद अब मैं आपको बताऊंगा तीसरा गले की कटिंग कैसे की जाती है। तो दोस्तों तीसरा गला काटने के लिए सांचा मैंने तैयार कर लिया है। अब इसमें आप अपनी चॉइस की कोई भी अपने माइंड में क्रिएटिव करके कोई भी शेप दे सकते हो। जैसे कि दोस्तों इसमें मैं एक गले में शेप दे रहा हूँ, बिल्कुल सिंपल सी शेप है। देखिए इस तरह से इसको यहाँ से मैं हल्का सा गोलाई में लूँगा। देखिए ये मैं हल्की सी गोलाई करी इधर और इस तरह से बाद में इधर से मैंने यूँ गोलाई कर दी। कुल मिला के ये गोलाई इस तरह से जाएगी दोस्तों, ये देखिए यूँ और यूँ, और इधर से आप इसकी गोलाई कर दें। बिल्कुल आसान है दोस्तों। ये देखिए इसको यूँ लाया मैं, इसको यूँ घुमाया और इधर से यूँ घुमा दिया। और जब इसकी मैं कटिंग करूँगा तो कटिंग करने के बाद आपको पता लगेगी इसकी शेप कैसी बनकर आएगी। ये देखें दोस्तों, तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो है ये मैंने तीसरा जो गला है उसकी कटिंग मैंने कर दी है। इसकी आप देख सकते हो ये शेप है। बाकी आप चाहो तो इसमें और भी चेंजेस कर सकते हो, जैसे अगर आपको लगे कि नीचे की शेप अब थोड़ी छोटी लग रही है तो इसको आप थोड़ा सा और भी बढ़ा सकते हो इस तरीके से। ये भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। गले काटने दोस्तों बिल्कुल आसान है, इनमें कोई भी ज़्यादा मशक्क़त वाली बात नहीं है। अगर आपको सिंपल गोल गला काटना आता है तो बस गोल गला जिसको काटना आ गया तो उसके लिए बाकी के जो गले काटने बिल्कुल आसान हो जाते हैं। बस थोड़ा सा फार्मूले को समझना होता है कि गले की जो लंबाई और चौड़ाई कितनी रखनी होती है। ये देखें, इसकी थोड़ी शेप मैंने चौड़ी कर दी है। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने तीन गले काट के आपको दिखा दिए हैं। अब मैं आपको काट के दिखाऊंगा चौथा गला। अब दोस्तों मैं आपको काटने काट के दिखाऊंगा लास्ट वाला गला। ये थोड़ा सा अलग स्टाइल से कटेगा क्योंकि दोस्तों ये थोड़ा लंबा गला कटेगा और इस तरह के जो गले होते हैं इनमें पाइपिंग या लेस आप लगा सकते हो आसानी से। करना क्या दोस्तों, ये देखिए मेरे पास ये बुकरम है, आपको इस तरह से सीधा निशान लेना है इस जगह से नीचे से। देखें ये सीधा निशान आपको इस तरह से लगाना है। और दोस्तों ये जो निशान आपको कम से कम आठ इंच के करीब रखना है। ये देखिए ये आठ इंच तक मैंने निशान लगा दिया है ये वाला, यानी कि इस जगह से बिल्कुल सीधा कटेगा, सिर्फ बिल्कुल आधा इंच से भी कम इसकी जो हमने कटिंग करनी है। बाकी दोस्तों इस जगह से फिर आपको वही सांचा तैयार करना है। ये देखिए यहाँ से तीन इंच और इस जगह से सात इंच, यहाँ पे आप सांचा तैयार कर लें। अब दोस्तों इसमें बिल्कुल सिंपल गला काटूंगा, आपको बिल्कुल जस्ट इस जगह से शेप देनी है, देखिए यूँ। और ये जो शेप है दोस्तों इसको बोला जाता है पान गला। अब इसकी कटिंग कैसे होगी दोस्तों ये बात देखिए, यहाँ से पहले कटिंग कर लें आप अलग से। हमारे पास जो टोटल गला कटेगा यहाँ से कटेगा, ये देखिए यहाँ से बिल्कुल हल्का सा मैंने कटिंग करनी है और इस गले की कटिंग होगी इस तरीके से। अब इस जगह से दोस्तों इसमें दूंगा मैं शेप। अब इसे करूँगा मैं इस तरह से उल्टा, दोनों बुकरम के पार्ट को अब बराबर पकड़ लिया। अब यहाँ से देनी है हमने इसमें शेप। तो दोस्तों इस तरीके से देखिए ये एक जो है बड़ा गला है वो मैंने कटिंग कर ली है। इसको मैं आपको इस तरह से दिखा देता हूँ।
तो दोस्तों जब इस तरह से जो गला बनता है तो बनाने के बाद आप चाहो तो इसमें पूरे में पाइपिंग लगा सकते हो। पाइपिंग लगाने के बाद दोस्तों नीचे इसमें लगाया जाता है पैच, और गला जो है हमारा केवल इतना ही बनता है। बाकी पैच लगाने के बाद दोस्तों ऊपर इसमें आप बटन वगैरह कुछ लगा सकते हो, तो गला बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है। तो दोस्तों ये थे आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको अलग अलग तरीके के चार गलों की कटिंग बताई है। दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको ये चारों के चारों जो गले हैं आसानी से समझ आ गए होंगे किस तरह से ये जो है गले मैंने काटे हैं। दोस्तों बहुत ही आसान है और बस थोड़ा सा प्रयास करो तो आप अपना माइंड लगाकर अपनी खुद की क्रिएटिविटी करके अलग अलग डिज़ाइन के गले आसानी से काट सकते हो। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.